So hello everyone, welcome to SKT। मेरा नाम है साकेत और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो Durg university है उसका जो एग्ज़ाम फॉर्म है 2019-17 वाले का, तो वो आ चुका है और जिसका जो प्रोसेस है वो पूरी तरीके से ऑनलाइन किया गया है। तो आपको यहाँ पर फॉर्म कैसे फिल करना है, कैसे एकदम करेक्ट तरीके से फिल करें और सही तरीके से अप्लाई करें, पूरी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। तो देखते रहिए पूरे वीडियो को। तो फ्रेंड्स, ये जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आप यहाँ पर किसी भी लैपटॉप से, पीसी से या फिर अपने सिंपल एंड्रॉयड स्मार्टफोन से भी भर सकते हैं। आप आराम से बिना किसी दिक्कत के भर सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा एक स्मार्टफोन या फिर कोई भी लैपटॉप और प्लस एक आपके पेमेंट करने के लिए डेबिट कार्ड और या फिर आपके पास नेट बैंकिंग है तो वो भी चलेगा। तो मैं यहाँ पर भरूंगा अपने लैपटॉप में। इसके लिए आपको सबसे पहले ओपन करना है कोई भी क्रोम या फिर फायरफॉक्स जो आपके पास है, और ओपन करते ही वहाँ पर ऊपर टाइप करना है durguniversity.ac.in या फिर आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाए, वहाँ पर क्लिक करके आप जा सकते हैं इस वेबसाइट पर। और नीचे जब यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है Online Admission, तो वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे एक आपको नए पेज पे रिडायरेक्ट करेगा और वहाँ पर आपको अपना जो पूरा कार्यक्रम है वो करके दिखाना है भाई। तो जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर यूजी एंड पीजी का कुछ लिख के आता है और लिखा है कि इसमें पहले से कुछ कुछ यहाँ पर एडवाइस दिया गया आपको कि आपके पास एक ईमेल आईडी होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, आपका एक फ़ोटोग्राफ होना चाहिए और स्कैंड सिग्नेचर होना चाहिए आपका, और कोई भी एटीएम, नेट बैंक या फिर डेबिट कार्ड आपके पास होना चाहिए। कुछ होता है तो नीचे यहाँ पर कुछ नंबर्स और ईमेल आईडी दिया गया है। यहाँ पर राइट साइड में बात करें तो एप्लीकेंट लॉगिन का ऑप्शन यहाँ पर सेक्शन बना हुआ है, यहाँ पर साइन इन करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन है और एक्टिवेट your account का तीन ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। अगर आप नए बंदे हैं तो यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे और जैसे वो क्लिक करते हैं तो एक फिर से एक नया पेज लेके आता है और उस पेज में सबसे पहले यहाँ पर मांगता है ईमेल आईडी और आपको ईमेल आईडी दे देना है। यहाँ पर ईमेल आईडी अब जैसे ही डालते हैं और उसका पासवर्ड आपको क्रिएट करना है। जो पासवर्ड होना चाहिए वो 8 से 20 लेटर तक, मतलब 8 से ज़्यादा और 20 से कम यहाँ पर आपका जो पासवर्ड बनाने का तरीका होना चाहिए उसमें कम से कम एक लेटर होना चाहिए और एक नंबर होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। मतलब जो आता है ना एड्रेस है, हैज़ है, स्टार, ऐसा कुछ जो कैरेक्टर उसका आपको यूज़ करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका नाम लिखना है, पूरा नाम और लास्ट नेम, मिडिल नेम और डेट ऑफ बर्थ आप सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका सेक्स सेलेक्ट करना है कि आप मेल है फीमेल है क्या है, और इसके बाद फादर्स नेम सेलेक्ट करना है आपको, फिर मदर्स नेम यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और नीचे यहाँ पर एक कैप्चा दिया गया है, उसमें मतलब सेम जो दिख रहा है उसी को आपको फिल कर देना है। तो फिल करने के बाद यहाँ पर साइन अप पर क्लिक करते हैं, लेकिन मैंने कुछ छोड़ दिया शायद, और यहाँ पर हाँ लास्ट नेम यहाँ पर कंपलसरी भरना, तो यहाँ पर मैं कुमार को हटा करके मिडिल नेम से मैं आखिर में डाल देता हूँ कुमार को।
इसके बाद यहाँ पर साइन अप पर क्लिक करने के बाद एक पॉपअप आता है और उसमें लिख के आता है कि आपको चेक कर लेने का जो आपने अपना डिटेल आपने फिल किया है। फिर यहाँ पर कंफर्म कर देने का, और कंफर्म कर देंगे तो आपका जो है आपके मेल आईडी पर आएगा एक ईमेल और आपके मोबाइल नंबर पर भी एक आएगा ईमेल, उसमें कुछ OTP ऐसा कुछ बना होगा और उसको आप एक्टिवेट कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर अपने मेल में जा कर के उसमें कुछ लिंक दिया होगा वो क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा अपने ईमेल आईडी पर जहाँ पर आपका मेल आया होगा। अगर आपको अपने मेल में सामने दिखे तो आपको अपना स्पैम जो फोल्डर बनता है वहाँ पर आपको चेक करना होगा। तो यहाँ पर जैसे ही हम अपने मेल आईडी खोलते हैं तो वहाँ पर पहले यहाँ पर एक मेल आया हुआ है और यहाँ पर नीचे एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर एक क्लिक here to verify या फिर एक्टिवेट का ऑप्शन, तो वो पर क्लिक कर देना है। अगर यहाँ पर से कुछ नहीं हो रहा तो आपका जो OTP है उसको यहाँ पर एक्टिवेट your account पर डालने पर भी आप यहाँ पर से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर लॉगिन करने के लिए, साइन इन करने के लिए अपना ईमेल आईडी डालते हैं और पासवर्ड जो आपने बनाया है वो यहाँ पर डालते हैं। जैसे अपन डालेंगे तो यहाँ पर अपना लॉगिन हो जाएंगे इसके अंदर। तो पहले पूछता है कि आपको कौन सा कोर्स चाहिए, यूजी या पीजी। हाँ, तो ug pg का ऑप्शन है यहाँ पर। अब अपना कॉलेज सेलेक्ट करना है कि जो Durg university के अंदर जो कॉलेज आते हैं उनको यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर देना है, जो आपका मन करे उस कॉलेज के लिए। कॉलेज के बाद यहाँ पर नीचे आप सेलेक्ट कोर्स का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको कोर्स सेलेक्ट करना है, BSc BA को भी जो भी है। और सेलेक्ट करने के बाद प्रोसीड पर यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक और नया चीज़ खुल के आता है जिसमें एप्लीकेशन इन्फो का ऑप्शन है। इसमें एप्लीकेंट का डिटेल मांगता है कि आप जो पहले से फिल होके आएगा नाम वगैरह, और आपको यहाँ पर कैटेगरी चूज़ करना है, फिजिकल चैलेंज नो पर क्लिक करेंगे अगर कुछ नहीं है तो। डेट ऑफ बर्थ पहले से भरा होगा, मेल यहाँ पर करना है, इंडियन सेलेक्ट करना है, Eligibility criteria, eligibility certificate ये क्या होता है, ये उन लोगों के लिए जो मतलब जो अपना किसी दूसरे बोर्ड से या फिर कहीं और से दूसरे राज्य से यहाँ पर आते हैं पढ़ाई करने, उनके लिए। और माइग्रेशन सर्टिफिकेट ये तो आपको स्कूल में 12th पास करने के बाद मिल ही जाता है, तो उसको आपको यहाँ पर सबमिट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस यहाँ पर फिल करना है, हाउस नंबर है, यहाँ पर कुछ लैंडमार्क फिल करना है, आपका विलेज या फिर टाउन या फिर सिटी जो भी है उसका नाम फिल करना है, पोस्ट ऑफिस का नाम फिल करना है। और इसके बाद आएगा यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट फिल करना है, इसका स्टेट के यहाँ पर सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ये पिन कोड का ऑप्शन है, तो यहाँ पर पिन कोड आपको फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है फादर या फिर गार्जियन का जो नंबर है, मतलब अपने फादर पेरेंट्स का किसी का नंबर है तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं बैकअप के लिए। और यहाँ पर नीचे लैंडलाइन फ़ोन है, ये भी आप डाल सकते हैं। ये ऑप्शन यहाँ पर स्टार नहीं लगा, वहाँ पर ऑप्शन है आपके मतलब मर्जी है, डालो तो डालो, फिर नहीं डालो तो मत डालो। उसके बाद परमानेंट एड्रेस का अपने तो सेव एज पेमेंट कर देते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। तो ऐसे क्लिक करने के बाद अगला जो सेक्शन है वो आता है अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर, जहाँ पर आपको फ़ोटो सेलेक्ट करना है अपने फोल्डर से और अपना सिग्नेचर सेलेक्ट करना है। जो फोटो का साइज़ है वो होना चाहिए कितना, 100 KB, मतलब 100 किलोबाइट के अंदर आपका जो फ़ोटो होना चाहिए।
तो यहाँ पर चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे और फोटो सिलेक्ट करेंगे, ओपन करेंगे, अपलोड फोटो पर क्लिक कर देंगे, फोटो अपलोड हो जाएगा। 1000 KB के अंदर यहाँ पर आपका फोटो आना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर सिग्नेचर भी यहाँ पर अपलोड कर देते हैं। यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे, हो जाएगा। उसके बाद आता है सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं, सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करते हैं सॉरी। और इसके बाद आएगा नेक्स्ट एकेडमिक डिटेल्स। यहाँ पर आपको एकेडमिक का डिटेल्स यहाँ पर फिल कर देना है। तो यहाँ पर पहले पूछते 10वीं में यहाँ पर आपका क्या स्कोर था, क्या आपने पार होता है, और सिलेक्ट करते हैं कब यहाँ पर पास किया था, उसके हिसाब से देख करके स्कूल कॉलेज कुछ भी नाम यहाँ पर डाल दिया मैंने, क्योंकि ये मेरा टेम्प्रेरी है, मैं इसको प्रोसीड नहीं करूँगा। और डिवीज़न यहाँ पर मेरे को लगता है सी डाल देते हैं। यहाँ पर कुछ गरीब जैसे कुछ नंबर डाल देते हैं, लाइक कितना बनना चाहिए भाई। उसी प्रकार से यहाँ पर 12th का भी अपना जो डिटेल्स वहाँ पर फिल कर देंगे, रोल नंबर कुछ भी यहाँ पर डाल दे रहा हूँ मैं, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेरी है, कोई एकदम सही तरीके से इसको मैं पोस्ट नहीं करने वाला। फिर यहाँ पर सेव पर क्लिक करते हैं। फिर अगला आता है डॉक्यूमेंट डिटेल के, यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स जो है उसको अपलोड करना होगा। यहाँ पर 10वीं का, 12वीं का और कास्ट सर्टिफिकेट और यहाँ पर अपना माइग्रेशन सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना होगा, अगर आपने कोई कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट किया है तब। और जो यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट है वो 200 के अंदर ही होना चाहिए और 100 DPI, मतलब आप आराम से अपने मोबाइल से कभी स्कैन करते हैं तो यहाँ पर आपको ईजी पड़ जाएगा। यहाँ पर JPG, PDF ये सब जो एक्सटेंशन है वो अलाउ है। यहाँ पर मैंने ऐसे ही टाइम पास कुछ भी ऐसे फोल्डर यहाँ पर फोटो यहाँ पर लिया और इसको अपलोड कर लिया। रेफरेंस नंबर डाल डाल के, रेफरेंस नंबर मतलब जिसमें कुछ नंबर यहाँ पर लिखा रहता है, सभी जो आते हैं सर्टिफिकेट उसके ऊपर, उसको यहाँ पर आपको डाल देना है। डाल देने के बाद सभी में और अपलोड करते जाना है। उसके बाद यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आएगा यहाँ पर सिलेक्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, मतलब कौन कौन से सब्जेक्ट आपको चाहिए उसके हिसाब से अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। फिर जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन आपका मतलब जो पूरा डिटेल वहाँ पर खुल के आ जाता है, सामने दिखाया जाता है कि ये आपका नाम है, ये सब नाम है, पूरा तरीके से मतलब ये रहता है। और यहाँ नीचे यहाँ पर ऑप्शन आता है कंफर्म करने का, कि यहाँ मैंने यहाँ पर कंफर्म कर रहा है। और नीचे यहाँ पर ऑप्शन आता है प्रोसीड टू पेमेंट का, और जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका चार्जेस यहाँ पर दिखाया जाता है, मतलब ये एक कॉलेज है और उस कॉलेज के अंदर यहाँ पर बैचलर ऑफ साइंस पर है और 100 रुपये यहाँ पर इसका फीस है। यहाँ पर इसका फीस जो है 100 रुपये ऑनलाइन ही यहाँ पर ऑप्शन है। अगर आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको 2 रुपये 72 पैसे एक्स्ट्रा कट जाएगा। और अगर SBI पे नेट बैंकिंग यूज़ करते हैं तो यहाँ पर 21 रुपये 24 पैसे कटने वाले हैं। कोई भी अदर नेट बैंकिंग है तो इसके लिए 21 रुपये 24 पैसे यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा लगने वाले हैं। ओके, उसके बाद अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ पर प्रोसीड टू पे करेंगे और आपका जो है आगे बढ़ जाएगा। ओके, अगर मान लो आपको एक और दूसरे कॉलेज के लिए अप्लाई करना है तो यहाँ पर आप वापस डैशबोर्ड में जा सकते हैं, मतलब वापस कैसे जाएंगे, बैक करने पे नहीं, यहाँ पर ऊपर ऑप्शन है होम लिखा हुआ है, डैशबोर्ड लिखा हुआ है, स्लैश करके वहाँ पर अगर डैशबोर्ड में क्लिक करें तो आप डैशबोर्ड में चल देंगे। और अगर आप फॉर्म प्रीव्यू के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर फॉर्म का प्रीव्यू भी आप देख सकते हैं आराम से, जिस जिस कॉलेज के लिए आपने अप्लाई किया उसका। और अगर हम वापस डैशबोर्ड में जाते हैं और देखते हैं माई एप्लीकेशंस में, तो यहाँ पर आप एक नए दूसरे कॉलेज के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहले आप कोर्स टाइप वही सेम प्रोसेस है, पर जैसे यहाँ पर कोई दूसरा कॉलेज आपको सिलेक्ट करना है तो दूसरा कॉलेज सेलेक्ट करते हैं, या फिर कोई दूसरा ब्रांच चाहिए उसके लिए तो अभी आप दूसरा ब्रांच यहाँ पर सेट कर सकते हैं सेम कॉलेज के लिए। और सिलेक्ट करने के बाद भी यहाँ पर सेम कंटिन्यू करते जाता हूँ मैं, आपको डिटेल पहले से यहाँ पर सेव रहेगा।
और हर चीज़ यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू करते गया मैंने, सेम चीज़ करना है। और यहाँ पर आखिर सेलेक्ट करना है कि कौन कौन सा सब्जेक्ट है आपके लिए। मैंने BA select किया था और कोई भी कॉम्बिनेशन आपको सेट करना है। उसके बाद यहाँ फिर से एक प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आता है पेमेंट का, तो पेमेंट के लिए यहाँ पर दो यहाँ पर खुले हुए हैं, तो और दोनों में यहाँ पर सेलेक्ट का ऑप्शन है, ऑनलाइन ऑनलाइन ऑप्शन दिख रहा है दोनों में। अब मुझे पता नहीं कि यहाँ पर जो 100 रुपये है किसी एक सब्जेक्ट के लिए है, मतलब किसी एक कॉलेज में अप्लाई करने के लिए, और अगर आप दो कॉलेज में गए शायद 200 रुपये लग जाएंगे, ऐसे कुछ है। तो मुझे यहाँ पर कंफर्म पता नहीं कि क्या यहाँ पर रूल है। तो अगर आपको पता चलता है तो नीचे यहाँ पर मुझे कमेंट करिएगा, बताइएगा। और मुझे मान लो बाद में पता चलता है तो मैं भी यहाँ पर नीचे कमेंट कर दूँगा और डिस्क्रिप्शन में मतलब बता दूँगा कि यहाँ पर कितने रुपये यहाँ पर लगने वाले हैं। तो यहाँ पर दोनों में ऑनलाइन ऑनलाइन का ऑप्शन दिखा रहा है, दोनों में पेमेंट का ऑप्शन दिखा रहा है। तो शायद मुझे ख्याल से एक कॉलेज के लिए मतलब सेपरेट रूप से यहाँ पर 100 रुपीज़ यहाँ पर लगने वाले हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पे इसका हार्ड कॉपी मिलेगा, उसको आपको जिस कॉलेज में आपका नाम आता है वहाँ पर आपको ले जा कर के जमा कर देना है। ओके तो फ्रेंड्स, ये रही फॉर्म फिल करने के लिए वीडियो, और आपको होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए इस वीडियो को लाइक करिएगा और वीडियो को शेयर करेगा हर उस छात्र के साथ में जो यहाँ पर ये Durg university में अपना कॉलेज में एडमिशन लेना चाहता है। और अगर आपका कोई सुझाव है तो नीचे कमेंट करिएगा, हम उसका रिप्लाई करेंगे। और आपको कोई दिक्कत आ रही है फॉर्म भरने में तो भी यहाँ पर नीचे कमेंट करिएगा, हम उसका रिप्लाई करेंगे। तब तक गुड बाय, thank you.